कि अगंगे अगर समालोचना पुस्तिका के बारी में दोस्तों के समालोचना पुस्तिका के बारी में धूसे आप बीड, बीटीसी या फिडियलेट में बनाते हैं इसे आप किसी भी समेश्टर में बनाते हैं टीचिंग के समय यह वह पुस्तिका है जिसमें आपके दोरा पढ़ाई गई पार्थ योजना का प्रिश्ट पोशर यानि फीडबैक नहीं थोता है आपने जितनी भी पार्थ योजना बन पुस्तिका तो यहां पर मैंने आपको बता दिया है कि समा लोचना पुस्तिका आपकी लेशन प्लान से ही रिलेटेड होती है यह आपके फीडबैक से रिलेटेड रहेगी इसके संदर में आप समा लोचना फाइल बनाएंगे तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि यह फाइल आप कैसे तयार करेंगे तो चले दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को तो यहां पर सबसे पहले आप हैडिंग डालेंगे समा लोचना समा लोचना पार्ट योजना के अकॉर्डिंग डालेंगे यानि लेशन प्लान के अकॉर्डिंग डालेंगे तरह से आप डालेंगे आप दिनाग चेंज कर लिजेगा कक्षा चेंज करना चाहें तो चेंज कर लिजेगा विशे अगर आप हिंदी के लिए बना रहे हैं तो आप अपने पाठ योजना के अनुसार आप टॉपिक यानि प्रकरड रखेंगे यहाँ पर पहला पॉइंट है यानि टॉपिक है मेरा देश विव्यक्तितु ठीक है यह सिक्षिका के बारे में है प्रस्तुती करड अच्छा है यानि उन्हें प्रेजेंटेशन दिया है चात्रों को वच्छा दिया है विशे ग्यान ठीक है यानि विशे का उच्छित ग्यान है चात्रा ध्यापिका को त तो इतनी सारी चीजे आपकी समालोचना में रहेंगी पाठ यूजना एक के अंतरगत, उसके बाद हम अगली पाठ यूजना देखेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं समालोचना पाठ यूजना नमबर 2, यहाँ पर दिनाक आपकी पड़ी हुई है कक्षा, विशय, अपने अकॉर्डिन डालेंगे, विशय यहाँ याणि सब्जक्ट आप अपने कॉर्डिन डालेंगे, आओधी यानि टाइम पीरियड आप अपने कॉर्डिन डालेंगे, वैसे मिनिमम आपका 30 और मैक्सिमम 35 या 40 होता है, उससे जादा काप मत रखेगा, चक्र यानि पीरि जाते तो आप टॉपिक डाल सकते हैं अपने लेशन प्लान के अकॉर्डिंग उसके बाद व्यक्तित यानि परस्नालिटी की बात की जाए तो उनका अच्छा है प्रस्तिती करड़ यानि प्रेजंटेशन उन्हें बढ़िहा दिया है यहां पर सिक्षका की बात हो रही है लिख्षडकार इनके द्वारा किया गया है तो यही सारे पॉइंट आपके रहेंगे अगर बात की जाए समालोचना फाइल की उसके बाद ग्रहकार मौखिक तथा लिखित दिया गया है ठीक है तो यह हो गया आपका समालोचना जो की पार्ठियोजना 2 की अंतरगत आएगा यह आपका एक फीड़बैक रहता है कि सिख्षिका ने किन किन पॉइंटो पर अपना फीड़बैक दिया है ठीक है उसके बाद आप समालोचना पाठियोजना नंबर 3 डालेंगे क्योंकि आप समालोचना बता रहें पाठियोजना 3 पर यहाँ पर वैसे ही दिनांग, कक्षा विशय अवधी और चक्र रहेगा आपका विशय गडित है प्रकरण एक से दस तक संख्या है ठीक है व्यक्ति तो यानि पर्सनाल्टी जो है अच्छी है प्रेजन्टेशन अच्छा है विशय का ग्यान अच्छा है यानि सब्जक्ट नॉलेज बढ़िया है चुकि गडित का ह प्रेयो किया गया है श्यांपट कार का प्रेयो किया गया निक्षड कार सिख्षिक दौरा किया गया है कख्षन यंत्रड अच्छा है और ग्रहकार लिखित के लूप में दिया है ठीक है तो इस znajduях से आप आपके 20 लेशन प्लान हर एक समेस्टर में रहेंगे तो आपको समालोचना फाइल जद तर आप इसे 2nd समेस्टर में तयार करते हैं बट अगर आपको 3rd समेस्टर में कहा गया तो आप 3rd या 4th में भी बना सकते हैं उसके बाद पाथ योजना आप 4 डालेंगे ठीक है नंबरिं प्रस्तुति करड ठीक है विशेग्यान बढ़िया है टेलम यगत्विदी का प्रयोग किया गया है शामपट कारी कराया गया है नेक्षड कारी किया गया है कक्षा नियंत्रड अच्छा है ग्रहकार लिखित है तो इस तरह से यहां पर आपकी समालोचना हो गई पाठ यूजन और विशे के अकॉर्डिंग आप अपने प्रक्राड को ध्यान में रखेगा पाठ यूजना पाँच है दिनांख कक्षा विशे अवधी और चक्त इनको आप मेंशन करने के बार टॉपिक डालेंगे दो अक्षर वाले शब्द व्यक्तित्व अच्छा है प्रस्तुति करड ठीक है विशे गयां ठीक है टियल нажm गतविदी का प्रयों किया गया है स्यंपट कारे कराये गया है नेक्षर कारी किया गया है कक्षा नियंत्रड अच्छा है ग्रह कारे लिखे दिसके बाद देखेंगे समालोचना पाठ योजना छे की यहां पर आप पात योजना नमबर चाहा जो डालें लाइन से ही डालेंगे ठीक है तो उसी के अकॉर्डिंग अगर आप विशय ले रहे हैं गड़ित जो भी आप प्रकरड बनाएंगे लेशन प्लान के लिए वह यहां पर आप डालेंगे ठीक है तो प्रकरड का विशेश द्यान रखें विशय के साथ चुकि यहां पर आप देख सकते हैं आपका गड़ित का है तो टॉपिक है एक से पचास तक गिनती व्यक्ति तो यह सिक्षिका यह सिक्षका हो सकता है व्यक्ति तो यानि परस्नालिटी ठीक है प्रेजन्टेशन अच्छा है चुकि यह सारे पॉइंट में वही चीजे रहेंगी व रहकार मौखिक कैसे होगा लिखित ही रहेगा मौखिक में आप याद करने को देंगे तब वो मौखिक और लिखित कहलाएगा तो इस तरह से यह हो गया आपका पाथ योजना 6 की समालोचना उसके बाद हम देखेंगे समालोचना पाथ योजना 7 की यहां पर दिनांक, अधी विशह से दद्दस लेशन प्लान बनाने हैं मैंने लेशन प्लान का वीडियो बताया हुआ है ठीक है तो उसे आप देख लें अगर आप डियलेट 2nd समेश्टर में अगर यहीं पर आप 3rd या 4th में होते तो आपको सभी सब्जक्ट से रिलेटेट 2-2 लेशन प्लान तेयार करने होते उन पर आपको समालोचना फाइल तेयार करनी होते ठीक है तो यहां पर जैसे अब आप डिययलेट 4 में होते तो आपको 6 7-8 लास के लिए टॉपिक और विशे से आपको दो दो लेशन प्लान तयार करने होते उन पर आप समालोचना फाइल तयार करते तो यहाँ पर जैसे आप मारीजे गडित विशे हैं तो यहाँ पर गडित विशे से सम्मंधित आप लगुत्तम समापवर्थ या महत्तम समापवर्थ विशे गड रहता और टॉपिक आपका यही रहता जो कि मैंने बताया है उस पर आप बना सकते थे व्यक्तित्व अच्छा बताएंगे प्रेजेंटेशन वगएरा बढ़ी हाँ विशय ग्यान अच्छा है सिक्षक या सिक्षिका का टी अलम का प्योग या गत्विधी अगर की गई है तो इस तरह से यहां पर आपने पाठियोजना संख्या साथ की समालोचना बताई उसके बाद हम डालेंगे समालोचना पाठियोजना नमबर आठ की यहां पर हिंदी है अगर यहां पर बात की जाए कक्षा की ठीक है मां लेजे कक्षा आप बड़ी कक्षा छे साथ आठ आठ छे वक्त तो ठीक है, प्रस्तुती करद ठीक है, विशय ग्यान ठीक है, टीलम कप्र्योग, वही सारी चीजे आप देख सकते हैं, बिलकुल, ऐसे ही आप लिखेंगे अपनी समा लोचना फाइल को, ठीक है, उसके बाद हम देखेंगे समा लोचना पार्थ योजिना नमबर 9, जो क कुछ सिर्फ टॉपिक चेंज करना है विशय के अकॉर्डिंग कक्षा भी चेंज करनी है और डेट भी उसके अलामा आप सब कुछ वैसे ही कॉपी कर सकते हैं जैसे कि यहां पर दिया हुआ है तो आप इन पॉइंटों को देख लीजी आप लाइन से कॉपी कर सकते हैं उसके यहां पर हम डालेंगे समा लोचना पाठ योजना दस आप सभी को पता है कि डिलेड सेकेंड थर्ड और फोर समेस्टर में 2020 लेशन प्लान बनाने रहेंगे ठीक है तो समा लोचना आपको हर एक लेशन प्लान पर देना है यहां पर आपका विशय गडित है दिनांक आप प्रियोग किया गया है श्यामपटकार किया गया है निर्क्षडकार किया गया है ठीक है कक्षन इंत्रड और ग्रहकार यहां पर अच्छा है और लिखित आपने दिया है यह हो गया समा लोचना पाठ योजना संख्या 10 की उसके बाद हम नेक्ष्ट देखेंगे समा लोचना पाठ योजना संख्या ग्यारा की यहां परफी से दिनांग कक्षा विशय अवधी चक्र विशय आपका गडित है और प्रकरण है अंको का जोड पहले हमने देखा था टॉपिक में अंको का घटाना व्यक्ति तो ठीक है प्रस्तुति करण अच्छा नहीं है ठीक है विशय ठी ठीक है टीलम गत्विधी का प्रयोग किया गया है स्यांपट कार किया गया है निक्षड कार किया गया है कक्षा नियंतर अच्छा है ग्रहकार लिखि दिया गया है उसके बाद आप डालेंगे समालोचना पाठ योजना संख्या 12 कि तो यहां पर आप बिल्कुल वैसे ही पटकार किया गया है नेक्षड कारी किया गया है कक्षा निरिक्षड अच्छा है और ग्रहकार लिखे तुसके बाद समालोचना पाठ यूजना संख्या 13 की दिनांग कक्षा विशय अवधी और चक्र हिंदी विशय है आपको प्रकरण है बतक और चूजा व्यक्तितु ठीक ह अच्छा है विशय ग्यान ठीक है टीलम ये अगति विधी का प्रयोग किया गया है श्यांपट का कारी किया गया है नेक्षड कारी किया गया है कक्षा नियंत्रण अच्छा है और ग्रहकारी मौकिक तथा लिखे तुसके बाद आप डालेंगे समालोचना पाठ यूजना सं अच्छा है तिएल्म या गत्विदी का प्रयोग किया गया है शांपत कार कराया गया है नेक्षण कार किया गया है कख्षा नींतरण अच्छा है ग्रहकार लिखित हैं उसके बाद समालोचना पाठ्योजिना संख्या 15 की कक्षा आपकी एक है विश्यगड़ित है टॉपिक है तीन का पहाड़ा वेक्तित ठीक है प्रस्तुति करण ठीक नहीं है विशे ग्यान अच्छा है टीलम गत्विधी का प्रयोग किया गया है श्यामपट और निक्षड कार किया गया है कक्षा नियनत्रड अच्छा है ग्रहकार लिखी तथा मौकिक है फिर आप डालेंगे पाठ योजना संख्या 16 की दिनांक अक्षा विशे अवधी और चक्र विशे आपका हिंदी है प्रक्रड यानी टॉपिक है नंदु का जुखाम वेक्तित ठीक है प्रस्तुति करण ठीक है विशे ग्यान अच्छा है ठीलम यगत्विधी का प्रयोग किया गया है ऊधि 30 मिनट चक्र चतूर्त है प्रक्रड है पतंग वेक्तित ठीक है प्रस्तुति करण अच्छा नहीं है विशे ग्यान ठीक है चैलम गत्विधी का प्रयोग करना श्यामपट कारी नहीं किया गया है इस टॉपिक पर निक्षड कारी किया गया है कक्षा नेंतर अच्छा ह और ग्रहकार मौखिक है ठीक है इसके बाद समालोचना पाठ यूजना संख्या 18 की दिनांक आप ऐसे ही सौरी दिनांक आप चेंज करेंगे कक्षा 2 है विशेगडित है अधी 30 मिनट चक्र दुती है प्रकरण है गुड़ा व्यक्तित अच्छा है प्रस्तितिकरण अच्छा है विशेग्यान ठीक है ठीला में गत्विदी का प्रयोग किया गया है श्यांपट कारी कराया गया निक्षड कारी कराया गया है कक्षा नियंत्रण अच्छा है ग्रहकार लिखे इसके बाद समालोचना आप तयार करेंगे पाठ यूजना संख्या 19 को लेकर दिनांक आप अप अच्छा है प्रस्तुति करण विशेग्यान अच्छा है ट्यलाम श्यांपट कारी नेक्षड कारी कप्रयों किया गया है कक्षा नियंत्रण ठीक है ग्रहकार लिखे इसके बाद लाश्ट आएगा समालोचना पाठ यूजना 20 पर दिनांक आप अपने अकॉर्डिंग डाले सq. आउधि चक्र इससे आप कॉपी कर सकते हैं यहां पर टॉपिक है आपका अंग की मात्रा चुकि आपका हिंदी का है विशेग्यान ठीक है टेलम गतिविदी का पयोग किया गया है शैंपट कार ऐनेक्षड कार लिखित तो यहां इतने सारे सारे आपके point ठीक हैई तो पिर कहीं कहीं बीड में भी तैयार होती है तो इसे आप अपने लेशन प्लान जितने भी लेशन प्लान तैयार करेंगे उन सभी पर आप समालोजना फाइल तैयार करेंगे यानि उन सभी टॉपिक पर आप ऐसे ही बिल्कुल तैयार करेंगे कक्षा आप चेंज करेंगे अपन लेंगे और topic अपने lesson plan का ही रखेंगे जिस विशे से आप पढ़ाएंगे ठीक है तो बस आपको topic change करना है विशे change करना है कक्षा और दिना कितनी सारी चीज़ें आपको change करने हैं अगर आप 6-8 या other class के लिए समालोचना फाइल तैयार कर रहे हैं लास्ट में आप देख सकते हैं हर जगह पर stamp और signature वगेरा किये गये हैं आपके जो भी headmaster प्रधाना द्यापक होंगे जिस भी विद्याले में आपको teaching के लिए भेज़ा जाएगा ठीक है तो वहाँ पर आप ये सारी चीज़े करवाएंगे तो इस तरह से आप बता सकते हैं कि जो समालोचना पुस्तिका होती है वो आपके द्वारा जो पढ़ाय गया TLM है उनका प्रष्ट पोशड यानि feedback देने हैं तो बनाए जाते हैं आपने जितने भी पाठीर ने तयार की हैं उनके लिए आप सब पर समालोचना अपनी देते ह ठीक है कि आपने कैसे क्या topic लिया वक्ति तु कैसा रहा है प्रस्तोती करण विशेग्यान अच्छा था या नहीं TLM का प्रयोग किया गया कि नहीं शामपट का निक्षड कारी कक्षान अंतरड ग्रह कारी सब किया गया है कि नहीं ठीक है तो यह आप जितने lesson plan बनाएंगे उपर आप समालोचना फाइल तयार करेंगे इसे आप किसी भी semester में बना सकते हैं second, third या fourth में ठीक है क्योंकि first में आपका internship फाइल रहती है अगर dealer या B8 की बात की जाते हैं तो यह first में आपकी समालोचना फाइल तयार नहीं होगी second, third या fourth semester में आप इसे तयार कर सकते हैं ज तो मेरे दोस्तों आप सभी को हमारे या वीडियो पसंद आया हूँ, अगर आपको हमारे या वीडियो पसंद आया तो फ्लीज हमारे चैनल स्टडी विस्वाती को सब्सक्राइब करना ना भूले, वीडियो का notification पाने के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रस करें ताकि मैं जो मेरे नाम से स्टडी विस्वाती के नाम से जहाँ पर आपको सभी वीडियो का लिंग प्रवाइट करा दिया जाता है, तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अपने एक नेक्स्ट वीडियो में एक ने टॉपिक के साथ, अब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धनिवाद, थै